हलो फ्रेंट्स वल्कम तो मैं चैनल यह अब भी इंग्लिश फ्रेंट्स आज हम देखने जारें किया लिशन 59 जहां पर हम देखेंगे शुट का एक्टिव और शुट का प्यासिट क्या होदा है फ्रेंट्स अगर बात एक्टिव टेंश की जारी है तो हम लोगों ने शुट क को देख सकते हैं और समझ सकते हैं बड़ा भात करते हैं कि शुट का पैसिव कैसे बोला और बनाया बात यह छाह excited उसकी जो पहोदी नवह यह चाहिए लेकिन जैसे बात पैसिव की हो जाएगी उसकी पैस्द्र क्यों ब्लाना जाहिए घरद है लुछ अगर इसी को मैं पैसे बोलूँगा तो क्या बोलूँगा कि आपके द्वारा गाना गाया जाना चाहिए अगर मैंने आप से कहा होता कि आपको अंग्रेजी सीखनी चाहिए तो sentence हमारा active का हो गया और इसे sentence को मुझे पैसिब बोलना होगा तो मैं कैसे बोलूँगा कि आपके द्वारा अंग्रेजी सीखी जानी चाहिए तो जाना चाहिए यह हमारी क्यों होगी सुटका पैसिब की पैसान होगी लेकिन आपको मैंडे करने हैं कि जो जाना चाहिए वो गर्व की बाद में अलग से लिख कर आएगा जैसे खेला जाना चाहिए, बनाया जाना चाहिए, पढ़ा जाना चाहिए, सीखा जाना चाहिए, कमाया जाना चाहिए, बचाया जाना चाहिए तो वर्ब की बाद जब जाना चाहिए लिख्याज है तो उसके लिए आपको should be और वर्ब की third form रखनी होगी क्योंकि sentence हमारा कहा कहोगा passive कहोगा अब structure की बात करें तो active में हमें सबसे पहले subject रखना है should और उसके बाद वर्ब की first form निगेटिव बनाए तो इसको should कर ले इंट्रोगेटिव वो तो should को पहले कर ले और अगर बात passive sentence की है तो सबसे पहले हमें क्या रखना होगा object और इसके ठीक बाद हमें रखना है क्या should be जो कि हमारी क्या होगी helping work और फ्रेट्स माइंड कीजेगा be work की third form by your subject यह fix रहेगा यह किसी की structure में नहीं बदलने वाला तो पूरे के पूरे च्छे structure बनेगे जहां पर आपको should be third form by your subject करना होगा है अगर सेंटेंस हमारा negative होगा तो में not कहां पर रखना होगा should और भी डुनों के पीछ में और सेंटेंस हमारा इंट्रोगेडिव होगा तो हमें इस शुट को क्या करना होगा और पहले रखना होगा अब इसमेंग एक्जामपल देखते हैं और समझते हैं तो अगर मैंने आपसे कहा होता है कि आपको अंग्रेजी सीखनी चाहिए मारा इसेंटनस कहां करो गया एक्टिफ करो अब अगर मारा सेंटサErू 他 रखने होगा सब्यों पर क्या को दो इस की बाद में आपर रखना हो एक्ट कर दीजे क्या अनलेटे हैं तुक् иट को भी एक्ट करदीजे मní क्या और यह सिखना जिसको आपको अंग्रेजी चाहिए और फ्रेंड अगर इसी सेंटेंस को मैं पैसे बोलूगा तो मैं कैसे बोलूगा कुछ इसी प्रकार से ना कि आपके दोरा अंग्रेजी सीखी जानी चाही अब अगर मैंने संदेर्थ कुछ इस प्रेकार से भोला है, इसंदेर्थ हमारा कहा सब — RE lawn पैसिफ का हो गया अब अगर इसंदेर्थ हमारा पैसिफ कहे है तो इसको पैसिफ खिशिब से बना ले जे और पैसिफ से बनाना है इस इंग्लिस को सबसे पहले आप एड़ कर लिए इसके ठीर बाद आपको साहे करिया रखनी है जो कि यहाँ पर कौन है हमारी शुट भी उसको भी हम लोग यहाँ पर एड़ कर लेते हैं अब अमेरक नहीं क्या वर्म की थाड़ फर्म तो जो लर्न होता है ना इसकी थाड़ फर्म क्या होते है लॉंट ल-e-a-r-n-t तो संटेस हमारा क्या बनेगा इंग्लिस शुट भी लॉंट और य के बाद क्या जाएगा यू बस होगे हमारा स्टेट्मेंट कॉप्लेट इंग इंग्रेजी आपके द्वारा बोली जानी चाहिए और फेंट्स अगर मैं सुट को पहले रज़ दू मैं कुछ इस प्रगार से सिंदेंस बोलू कि शुट इंग्लिस बी लॉंट बाई यू तो हिंदी क्या होगी कि क्या आपके द्वारा अंग्रेजी सिखी जानी चाहिए और इसी सेंट्स अगर मुझे एक्टिव करना होगा तो मैं क्या बोलूगा कि क्या आपको अंग्रेजी सेखनी चाहिए कुछ नहीं करना है आपको फिर से इस शुट को उठा रहे हैं और इसको क्या कर देना है यू के पहले यानि सब्जिक के पहले एड कर देना है और के पहले मैं यहां पर भाई को कर दूँ और मैं आप से कुऊ कि यृडि यृडिन धि जी में च्पिनिकिया होगी कि आपको अंग्रेकिन सीखनी चाहिए और अगर यहां का इसे सेंटेंस को फिल से मुझे surprisingly कार लिछ ok क्यों सीखी जानी चाहिए कुछ नहीं करना होगा आपको फिर से इस क्यों के अंग्रेजी बनाने के लिए यहां पर डबले वर्डवाई को एड कर दीजे बनगे आपका पूरा सेंडेंस वाइशुड इंग्लिस भी लॉंट भाई ओ आपके द्वारा अंग्रेजी क्यों सीख जाना चाहिए और मनी शुड़ भी सेपट वाई हर उसके द्वारा पैसा बचाया जाना चाहिए ज़िए इससरफ एकजांपल है आप उसको अपने लाइफ में कीजिये गा नहीं मैंने इसरफ एकजांपल देने के लिए इसा आपसे कहा है अगर मैं आपसे कहूं हूं उसके द्वारा सच बोला जाना चाहिए English should be taught by me मेरे द्वारा अंग्रेजी पढ़ाए जाने चाहिए and I should teach English मुझे अंग्रेजी पढ़ानी चाहिए तो friends इसी तरीके से आप भी प्रेक्टिस करते रहिए मिलते हैं फिर आप से अगले वीडियो में See you next video Till then, bye bye